हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे हैं। और आज हम बात करने वाले हैं BSc second year वालों की। BSc second year के जो बच्चे हैं जिन्होंने अभी तक कुछ भी नहीं पढ़ा है, उनका पेपर क्लियर करवाने का मैं आपसे वादा करता हूं। आप अपने चैनल science foundation को सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि जो आज के क्वेश्चन हैं मोस्ट वो आपको कैसे लगे। तो देखिए, सबसे पहले मैं आपको बता दूं, आज मैं आपको जूलॉजी के फ़र्स्ट पेपर के मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बताने वाला हूं, जो कि आपके 2021 की जो एग्ज़ाम होगी उसके अंदर 100% रिपीट होंगे। इस क्लास से आपके लगभग एक या दो क्वेश्चन ज़रूर पूछे जाएंगे। बस आप इन क्वेश्चनों को एकदम क्लियर करके जाइएगा। आपको इस बात की मैं गारंटी देता हूं कि ये जो क्वेश्चन हैं आपके ज़रूर आएंगे। और एक बात और बता दूं मैं आपको, यदि आपने अभी तक कुछ भी नहीं पढ़ा है तो आप पिछले पाँच वर्षों के, आपके पास टाइम बहुत कम है, ये ना करें कि मेरी जो पेपर है क्लियर कैसे होगा, बिल्कुल ये टेंशन ना लें और पिछले पाँच वर्षों के जो पेपर हैं उन्हें आप उठाइएगा और प्रत्येक पेपर को अच्छे से याद कर लीजिएगा। आप पिछले पाँच वर्षों के पेपर से ही बिल्कुल गारंटी से सत्तर परसेंट मैटर क्लियर कर लेंगे। बिल्कुल सत्तर परसेंट मैटर पेपर का पाँच वर्षों के पेपर के जो क्वेश्चन हैं उनसे क्लियर कर सकते हैं। और बाकी के जो क्वेश्चन हैं वो मैं आपको यहाँ पर करवा रहा हूँ, एक एक को देखिएगा और अपने नोट्स या कुछ भी ले लीजिए, उनमें लगा लीजिएगा। तो स्टार्ट करते हैं। देखिए, सेक्शन ए है, उसके अंदर से एक क्वेश्चन मैं आपसे पूछ रहा हूँ, एक बार आप देख लेना। सेक्शन ए आप लगाना चाहते हैं तो सेक्शन ए खोलिएगा और वहाँ से लगाइएगा कि प्रोटोजोआ के वलन अंगकों के, प्रोटोजोआ के जो मैं बोल रहा हूँ उस पर ध्यान दीजिएगा। प्रोटोजोआ के वलन अंग को अंगकों के मुख्य प्रकारों का वर्णन कीजिए, संक्षेप में बताइए इस इनमें चलन कैसे होता है। जो इसमें क्या है, थोड़ा प्रिंटेड अच्छे से नहीं हुआ है, तो आपको क्या करना है, जो मैं बोल रहा हूँ उस पर फोकस कीजिएगा। प्रोटोजोआ के वलन अंगकों के मुख्य प्रकारों का वर्णन कीजिए, संक्षेप में बताइए इनमें चलन कैसे होता है।
आगे देखिए, अगला है मोस्ट क्वेश्चन है, इसे आप याद कर लीजिएगा, लगा लीजिएगा। अगला है, कोरल रिफ कितने प्रकार की होती है, इनके बनने संबंधित सिद्धांतों का वर्णन कीजिए। कोरल रिफ कितने प्रकार की होती है, इनके बनने संबंधी सिद्धांतों का वर्णन कीजिए। मोस्ट क्वेश्चन है, 2021 में आपके रिपीट होने वाले क्वेश्चन हैं, ये आपके ज़रूर होंगे। आगे देखिए, आगे है जो फोर नंबर का अपना ये क्वेश्चन है, ये देखिए, निम्नलिखित में से किन्हीं दो के नामांकित चित्र बनाइए। पहला है पाइला का तंत्रिका तंत्र, दूसरा है प्रोन का संयुक्त नेत्र। और मैं आपको बता दूं जो ये प्रोन है इसके काफ़ी क्वेश्चन है, इस टॉपिक को आपको बिल्कुल क्लियर कर लेना है, क्योंकि जो ये टॉपिक है यहाँ से हर बार 2017 में, 18 में, 19 में और 20 में तो आपके एग्जाम हुई नहीं, परंतु तीन साल तक लगातार यहाँ से पूछा गया है ये क्वेश्चन। आगे देखिएगा, आगे है ओबेलिया कॉलोनी। ओबेलिया कॉलोनी है, इसके बारे में भी आपको क्या है लिखना है। अब आ जाइए सेक्शन बी अर्थात खंड ब। खंड ब से आपके कौन से क्वेश्चन पूछे गए हैं यहाँ पर देखते हैं। देखिए सेक्शन बी है, इसमें लगाइएगा आप निम्न में से किन्हीं दो पर टिप्पणियां लिखिए। निम्न में से किन्हीं दो पर लिखना है, परंतु आपको तीनों याद करना है। एग्जाम में तो इस टाइप से ही पूछता है कि किन्हीं दो पर लिखिए, तो आपको जो भी आता है इनमें से उन दोनों को लिख सकते हैं, परंतु अभी आपको सभी को याद कर लेना है। पहला है पाइला में श्वसन, दूसरा है ओबेलिया में पीढ़ी एकांतरण, और तीसरा है हिरुडिनेरिया की आहारनाल। तीनों को आपको क्या करना है, एकदम याद कर लेना है और इन टॉपिकों को क्लियर कर लेना है। आगे देखिए, आगे है जो सेक्शन बी का ही क्वेश्चन है, देखिएगा जोंक के रुधिर गुहा तंत्र का वर्णन कीजिए। जोंक के रुधिर गुहा तंत्र का वर्णन आपको यहाँ पर करना है। जोंक जो होता है उसके रुधिर गुहा तंत्र के बारे में आपको वर्णन करना है। और अगला क्वेश्चन है, देखिए साइक्लोसिस जो है इसके बारे में आपको क्लियर कर लेना है, और जो मलेपिनिंग जो ट्यूबवेल्स है उसके बारे में भी यहाँ पर देख लेना है। तो आगे देखिए दोस्तों, ये आपके क्वेश्चन थे, इनका एक बार आपको स्क्रीनशॉट ले लेना है, तो स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा अच्छे से। फिर मैं आपको एक दो ट्रिप्स देता हूँ कि आपको एग्ज़ाम में किस तरह से आपको क्या करना है, स्टडी करना है। टाइम टेबल जो है वो भी मैं जल्दी ही बना रहा हूँ। टाइम टेबल आपको किस टाइम टेबल को फॉलो करना है ये भी आपको मिल जाएगा आज शाम को या फिर कल। ये वीडियो भी आपको मिल जाएगी कि टाइम टेबल कैसे फॉलो करें, कौन से टाइम पर कौन से सब्जेक्ट पढ़े, दो महीने में आपको उस टाइम को यदि फॉलो कर लेते हो तो मैं आपको ये गारंटी देता हूँ कि आपकी जो आप तो पास की सोच रहे हो, परंतु आपकी सत्तर परसेंट ज़रूर बनेगी। सिर्फ आप उस टाइम को फॉलो कर लेना तो वो मिल जाएगी। दूसरी बात, आपको कॉफ़ी में वहाँ पर कैसे लिखना है इसके ऊपर भी एक वीडियो बना दी है कि कॉपी में किस टाइप से लिखना है। पूरे बारह टिप्स मैंने बताए हैं, उन बारह के बारह को यदि आप फॉलो करते हो और यदि किसी क्वेश्चन का आंसर आपको नहीं आता है तो भी आप उस आंसर को लिख सकते हो। उन बारह टिप्स में मैंने ऐसा आपको बताया है, तो उन्हें भी देखिएगा, एक एक को अच्छे से देखिएगा, क्लियर कीजिएगा। तो आज के लिए इतना ही। वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।